स्टुडेंट्स वेलकम अगैं टो एक्सपीकैडमी डॉट कॉम मारा वेब डिजाइनिंग के सिलसले में नेक्स लेसन है पेज प्रॉपर्टी इसके लिए हम जाएंगे अपने फोल्डर में और फाइल जो है इंडेक्स को उपन वेट फ्रंट पेज करेंगे इसके लिए हम थोड़ा सा इसमें टेक्स लिखेंगे हेड़िन और दमी टेक्स यह हमारे पास थोड़ा सा डमी टेक्स्ट हाँ पेज प्रॉपर्टी देखेंगे हम राइट क्लिक करें पेज प्रॉपर्टी में जाएं सबसे पहले आपके पास जनरल में है लोकेशन आपके फाइल की लोकेशन ये है उसके बाद है टाइटल टाइटल है आपका न्यू पेज वान कैंसल करें और हम जरा इसका प्रिव्यू देखते हैं अपने इस पेज का तो ये आपके पास प्रिव्यू है अब देखें आपका टाइटल किदर है यहां पे हमें टाइटल कहीं भी नजर नहीं आ रहा न्यू पेज वान न्यू पेज वान आपका लिखा हुआ है यहां पे और दूसरा यहां पे टाप पे ब्लू एरिया में पेज के यह किस लिए है यह मुझानद जी यूस होता है यह भून के लिए यूज होता है यह यह इस को यूज होता है यह अब के वेब आफि assess Readers होते हैं अपनी वेब पेज जो भी पेज बनाएं उसके एक टाइटल दें तो हम यहाँ पे इसे एक टाइटल देते हैं दो तरीके से जा सकते हैं यह राइट क्लिक करके यहाँ से भी आप पेज प्रॉपर्टी में जा सकते हैं फाइल में जाके और प्रापर्टी में भी जाएं तो यहां पर हम लिखते हैं आनलाइन अर्दू टुटोरियल्स अकैडमी यह हमारे xpcademy.com का एक डमी पेज है फर्स्ट पेज उसके लिए हम एक टाइटल चूज करते हैं आनलाइन टुटोरियल्स अर्दू कैडमी और इसको हम ओके करते हैं सेव और यहां पर जाके इसको हम व्यू देखते हैं इसका रिफ्रेश और देख सकते हैं आप यह इसने य प्रापर्टीज देखते हैं इसके बाद है डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में आपने एक छोटा सी ब्रीफ एक या दो सेंटेंस लिखने होते हैं अपने पेज सेंटल इसके लिए हम एक डमी सा लिख देते हैं xpacademy.com is an online source for education in IT and software education या इस तरह सा कुछ भी आप लिख सेगते हैं ये एक छोटा सा आपका ब्रीफ होगी आपकी वेब साइट से मतलब ये भी आपको नजर नहीं आएगी ये भी है आपके search engine के लिए लेकिन ये बहुत ही जरूरी है इसके बात है आपका keyword ये भी एक बहुत ही जरूरी पार्ट है आपके बहुत important पार्ट है इसको आपने miss बिल्कुल नहीं करना है इन तीनों चीजों का title, description और keyword जब आप search engine marketing के लेसंज में जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि ये कितनी एमियत है इसकी इसके बात है keyword keyword वो कुछ words हैं जो आपकी जिन के उपर आपकी website बनी हुई है जिस तरह से आपका एक topic होता है तो वो आपका keyword है उससे related मिलते जलते जितने भी words हैं वो भी आपके keywords होते हैं जिस तरह से हमारा जो main keyword है वो है अर्दू tutorials इसमें online अर्दू tutorials software training software training in अर्दू इस तरह के keywords हो सकते हैं तो keywords एक तो यहां पे भी आपने इस्तमाल करने हैं और दूसरा page में भी आपने कहीं ने कहीं वो पे जो words हैं वो लाजमी क्यूज करने हैं यहां पे हम लिखते हैं online अर्दू अकैड़िमी अर्दू टिटूरियल्स अर्दू टूटूरियल्स अनलाइन अर्दू अर्दू टूटूरियल्स इस तरह के मैकसिमम आप 5 से 10 के दर्मयान करें ज्यादा ना करें क्यूंकि वो आपकी repetition को खराब करेगा online आपने page के background में कोई sound भी दे सकते हैं लकिन यह पुराना ही चीज है इसको आप इस्तमाल न करें format में जाएंगे format में हमने देखा है कि आप background picture इस्तमाल कर सकते हैं अपने सारे page के लिए browse करते हैं desktop में अपने folder में हम जाके एक file है sunset okay आपके page के background में एक picture आ चुकी picture इसके लावा background में color भी दे सकते हैं कोई background color let's pose this यह आपका background color आ गया इसको हम preview करते हैं थोड़ा सा और इसकी property को देखते हैं आगे क्या कुछ है format में और text का color भी आप इसमें दे सकते हैं text का color हम red ले लेते हैं तो यह सारे page की text का color इसने red consider कर लिया है पिछले हमने tutorial में link की सारी properties पढ़ ली थी देख ली थी कि लिंक आप किस तरह कर सकते हैं link को decorate और roller और effects वेर आप इसकी किस तरह दे सकते हैं आगे मजीद इसकी advance में है यह margins है margins कहते हैं कि आपका फासला कितना होना चाहिए आपके text का corner से आपके main जो table है इसका और बीच में जो text है इसका तो इसकी कोई खास जरूरत नहीं है by default आपके लिए front page इसके margins को set कर देता है नीचे आपकी scripting है design time and scripting go एक developing level का का काम है तो इन्शाला आने वाले जब आप development का अगे काम शरू करेंगे तो इसमें यह सारी चीजें भी discuss हो जाएंगी यह कुछ basics थे आपकी page property के मतलए तो अमीद है इन्शाला आपको यह जो basic थोड़ी सी चीजें थी यह समझ आई होंगी अगर कोई चीज आपक speakademy.com पे जाएंगे हमसे राबता करें इन्शाला हम आपको फर्दर गाइड करेंगे थैंक यू अला आपिस